Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। परमेश्वर ने हमारे सबसे पहले जो माता पिता थे उनकी सृष्टि की, और Bible बताती है कि उनका नाम आदम और हवा था। इंग्लिश में एडम और ईव कहते हैं। और आदम को परमेश्वर ने पृथ्वी की मिट्टी से बनाया। आदम जो शब्द है उसका अर्थ लाल है और जो लाल मिट्टी से संबंध रखता है। और परमेश्वर ने आदम को धरती की मिट्टी से बनाया और हवा जो उसकी पत्नी बनी उसको आदम की एक पसली से बनाया। और इसलिए कोई भी पुरुष स्त्री के बिना वो कंप्लीट नहीं है, वो पूरा नहीं है। और इसलिए परमेश्वर ने विवाह का पवित्र संबंध एक पुरुष और स्त्री के बीच में बनाया। और विवाह कोई मनुष्य के द्वारा आधारित योजना नहीं है, परंतु परमेश्वर ने ही सबसे पहला विवाह आदम और हवा के बीच में कराया। और विवाह जो है वो सिर्फ एक पुरुष और एक स्त्री के बीच में हो सकता है। आज के दिन जब मनुष्य अपनी गिरावट और पाप की दशा में सोचता है जो मैं ठीक समझता हूं वही ठीक है, तो एक पुरुष और पुरुष के बीच में विवाह या एक स्त्री और स्त्री के बीच में विवाह या एक मनुष्य और प्राणी के बीच में विवाह, ये सब पाप है और ये सजा के योग्य है और नरक के दंड के योग्य है। लेकिन फिर भी परमेश्वर ऐसे व्यक्ति को पश्चाताप दे सकता है और उसको उसकी उस पापमय स्थिति से उठा सकता है और अनंत विनाश से बचा सकता है। तो परमेश्वर ने आदम और हवा को बनाया, परमेश्वर ने आदम और हवा के का विवाह किया और उन्हीं के द्वारा आज जो हम भीड़ देखते हैं पूरे संसार में, वो उन्हीं हमारे मूल माता-पिता के द्वारा ये भीड़ आई है। आदम को परमेश्वर ने अपनी समानता में बनाया, पवित्र बनाया, पाप रहित बनाया। लेकिन मनुष्य ने परमेश्वर की आज्ञा को तोड़ा, जिस कारण पाप मनुष्य के जीवन में और इस संसार में आया और पाप के कारण मृत्यु आई।
और आप जानते हैं कि कैसे जब आप अपने अंदर भी देखेंगे तो एक मृत्यु का भय रहता है, है ना, मृत्यु का डर रहता है। और क्यों हर मनुष्य मृत्यु से डरता है? कारण यह है कि परमेश्वर ने मनुष्य को मरने के लिए नहीं बनाया था, लेकिन आदम के पाप के कारण मृत्यु मनुष्य जाति पर राज करने लगी। उत्पत्ति वो पुस्तक है Bible की पहली पुस्तक जिससे हमें पता चलता है ये पूरी सृष्टि, ये पूरी पृथ्वी, ये सारे लोग ये कहां से आए, कैसे अलग-अलग देशों में अलग-अलग भाषाओं के और कुलों के लोग कैसे बसे। और ये हम उत्पत्ति की पुस्तक में विशेषकर पहले अध्याय से लेके करीब ग्यारह अध्याय तक हम हमें पूरी हिस्ट्री पता चल जाती है कि मानव जाति कैसे इस संसार में आई। बहुत दूर और बहुत फिलोसॉफिकल और ऐसी बातों में जाने की जरूरत नहीं है, Bible सब कुछ साफ-साफ बता देती है। कुछ लोगों की आदत होती है कि हर चीज को इतना कॉम्प्लेक्स बनाए, लेकिन Bible जो परमेश्वर का वचन है, जो सब लोगों के लिए है, वो साफ-साफ बताती है कि कैसे मनुष्य बना, कैसे ये सृष्टि बनी और कैसे पूरी पृथ्वी पर आ, आज की जो भीड़ है वो कैसे बनी, है ना। अभी उस विषय में जाना नहीं चाहूंगा क्योंकि विषय अलग है आज। तो उत्पत्ति पांच में जो शुरुआत के Hamaare Poorvaj थे, है ना, हम सबके एक ही पूर्वज थे, है ना, जो शुरुआत के पूर्वज थे हम सबके एक थे। एक तौर से हम सब आ, क्या कहते हैं, कजिन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं। हम एक सब आ, एक प्रकार से भाई बहन हैं, क्योंकि एक ही माता पिता से आए हैं जो हमारे मूल माता पिता है, फर्स्ट पेरेंट्स है। तो जो पहले <clears throat> मुख्य दस Hamaare Poorvaj थे उनके नाम इस प्रकार थे। पहला जैसे मैंने बताया आदम था, उसके बाद सेत दूसरा, तीसरा इनोश, चौथा केनान, पांचवा महालील, छठा यारेद, सातवां हनोक, आठवां मेतुसलाह, नौ लामेक और दसवां नूह। ये दस पूर्वज थे, है ना। हो सकता है आपको अपने पर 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 दादा के नाम ना मालूम हो, लेकिन मैं आपको आपके जो सबसे पहले दस पूर्वज थे उनके नाम बता रहा हूं।
तो खैर आदम के और भी बेटे बेटियाँ थी। इसका और एक बेटा था कैन, जो दुष्ट था, दुष्ट निकला। लेकिन मैं एक मुख्य एक जो लाइन थी, जो परमेश्वर का भय मानते थे, उस वंशावली के बारे में आपको बता रहा हूँ। अब जब इनके अर्थ देखते हैं इन नामों के, तो ये अर्थ बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे हर नाम का कोई ना कोई अर्थ होता है, है ना। जैसे प्रकाश नाम होता है तो प्रकाश नाम का अर्थ है ज्योति, इसके नाम का अर्थ है, है ना। आ, और भी जो भी आप नाम आ, देख लें, जैसे अनुज है, अजय है, इन सब नामों में कोई ना कोई अर्थ होता है। इसलिए माँ बाप बड़ा सोच के अपने बच्चों का नाम रखते हैं, है ना। इसलिए मैं बच्चों का नाम बिच्छू और ऐसे ऐसे नाम रखने नहीं चाहिए, कालू, ये अच्छी बात नहीं है। तो <clears throat> इन दस नामों का अर्थ क्या है? आदम तो मनुष्य है, है ना। फिर उसका जो बेटा था सेत, उसका नाम था, उसके उसके नाम का अर्थ है ठहराया गया। फिर इनोश के नाम का अर्थ है नाशमान। फिर केनान जो इनोश का बेटा था, उसके नाम का अर्थ है दुख। फिर महालेल, <clears throat> एल जब भी आता है उसका मतलब होता है ईश्वर, तो महालेल का अर्थ है धन्य ईश्वर। यारेद का नाम है जो नीचे आएगा। हनोक के नाम का अर्थ है सिखाने वाला, जो सिखाएगा। मेतुसला के नाम का अर्थ है उसकी मृत्यु लाएगी। लामेक के नाम का अर्थ है आशा रहित। और नूह के नाम का अर्थ है विश्राम या शांति। तो जब आप इन सारे अर्थों को एक के बाद एक एक पंक्ति की तरह लगा देते हैं, तो जो वाक्य बनता है वो इस प्रकार से है जो मैं अभी पढ़ने जा रहा हूँ कि मनुष्य नाशमान दुख के लिए ठहराया गया है, या मनुष्य नाशमान है और दुख के लिए ठहराया गया है, परंतु धन्य ईश्वर नीचे उतरेगा और सिखाएगा कि उसकी मृत्यु आशा रहित लोगों के लिए विश्राम या शांति लाएगी, है ना? मनुष्य जो नाशमान है वो दुखों के लिए ठहराया गया है, परंतु धन्य ईश्वर उतर कर आएगा और सिखाएगा कि उसकी मृत्यु आशा रहित लोगों को विश्राम लाएगी। पहला सवाल आपके मन में आएगा कि भाई मनुष्य क्यों दुख को के लिए ठहराया गया है? क्योंकि पाप उसके जीवन में आया। पाप हमेशा निराशा, अशांति, दुख और मृत्यु लाता है। इसलिए संसार में इतना दुख है, इतनी अशांति है और चारों ओर मृत्यु है। और ये वाक्य ही Bible का सबसे मुख्य मैसेज है, संदेश है, है ना? आदम की गिरावट के कारण, आदम के आज्ञा ना मानने के कारण अब मनुष्य के भाग में क्या आया? दुख आया। मुझे एक व्यक्ति बता दीजिए पूरे संसार में जिसके जीवन में दुख नहीं है। कौन से अरबपति के जीवन में दुख नहीं है? कौन से एक्टर या एक्ट्रेस या कौन से सबसे अमीर व्यक्ति जो अलग-अलग देशों में है उसके जीवन में दुख नहीं है? मनुष्य के भाग में दुख आया पाप के कारण। और अगर वो पाप में मरेगा तो निश्चित रूप से नरक के दंड में जाएगा, जहां पर उसकी आत्मा हमेशा हमेशा के लिए पीड़ा, अशांति और आग में रहेगी। लेकिन Bible बताती है कि धन्य ईश्वर नीचे उतर कर आएगा और सिखाएगा और पूरा करके दिखाएगा कि उसकी मृत्यु आशा रहित लोगों के लिए विश्राम लाएगी। और कौन है वो धन्य ईश्वर? वो धन्य ईश्वर है Prabhu Yishu मसीह। रोमियो नौ पांच में लिखा है, उसमें से एक हिस्सा पढ़ता हूं। मसीह यानी Yeshu मसीह जो सबके ऊपर परम परमेश्वर युगानुयुग धन्य है। Yeshu मसीह, Prabhu Yishu मसीह जो सबके ऊपर परम परमेश्वर युगानुयुग धन्य है, वो धन्य ईश्वर है। और वास्तव में ईश्वर शरीर में प्रकट हुआ, एक कुंवारी के जरिए उसने जन्म लिया। मनुष्य क्यों बना? क्योंकि उसको मनुष्य की सजा को मनुष्य के शरीर में अपने ऊपर उठानी थी।
और इसलिए कलवरी के क्रूस पर जहाँ पर वो तीन किलो के ज़रिए टांगा गया, उसने मृत्यु के स्वाद को चखा, उसने दुख उठाया और हमारे लिए अपना पवित्र लहू बहा दिया, ताकि कोई भी आशा रहित क्यों ना हो, कोई भी पापी क्यों ना हो, कितना भी घोर पापी क्यों ना हो, अगर वो पछताप करके विश्वास करता है Prabhu Yishu पर, उसकी उस मृत्यु पर, तो वो पापी उद्धार पाता है, क्षमा पाता है, अनंत जीवन पाता है। है ना? इस संदेश जो मैंने आपको पढ़ के सुनाया या समझा के बताया कि मनुष्य जो नाशमान है, दुखों के लिए नियुक्त है, परंतु धन्य ईश्वर उतर कर आएगा और सिखाएगा कि उसकी मृत्यु आशा रहित लोगों के लिए विश्राम लाएगी। तो इसमें धर्म की क्या बात है? Prabhu Yishu धर्म बनाने आया ही नहीं, वो ईसाई धर्म बनाने आया ही नहीं, ये तो लोगों ने बना दिया। वो तो मनुष्य के लिए आया, मेरे और आपके लिए, जगत के लिए आया, है ना। Prabhu Yishu को, परमेश्वर को, सच्चे और जीवित परमेश्वर को आप धर्म के सीमा में नहीं बाँध सकते। वो तो इन सब चीजों के ऊपर है, है ना। Bible बताती है कि परमेश्वर की उपस्थिति में आनंद की भरपूरी है, शांति की बहुतायत है। इसलिए वो कहता है आशा रहित को वो विश्राम लाएगा। नरक रोना और दांतों का पीसना की जगह है, जहाँ पर अनंत काल के लिए मनुष्य की आत्मा रोएगी और दांतों को पीसेगी, यानी भयंकर दुख और अशांति में रहेगी मनुष्य की आत्मा। लेकिन प्रभु नहीं चाहता है ये, इसलिए उसने कलवरी के क्रूस पर अपना प्राण दिया और उसी के मृत्यु के द्वारा पापी या आशा रहित विश्राम पा सकता है, शांति पा सकता है। इसलिए Prabhu Yishu ने कहा, मेरे पास आओ जो बोझ से दबे हैं, जो परिश्रम कर रहे हैं, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा, मैं तुम्हें शांति दूँगा। है ना। यशायाह में लिखा है कि दुष्ट के पास कोई शांति नहीं है, मेरा परमेश्वर कहता है। दुष्टता और पाप की अवस्था में कभी शांति नहीं आ सकती, लेकिन शांति और विश्राम केवल Prabhu Yishu के मृत्यु के द्वारा आ सकता है। यानी जब आप Prabhu Yishu के मृत्यु पर, उसके क्रूस के बलिदान पर विश्वास करते हैं, उसकी मृत्यु से नाशमान पापी को अनंत जीवन मिलता है, उसकी मृत्यु से अद्भुत शांति मिलती है, विवेक शांत हो जाता है, विवेक शुद्ध हो जाता है। ऐसा अद्भुत उद्धार करता है जिसने इतना अद्भुत प्रेम मेरे और आपसे किया। तो Prabhu Yishu से प्रार्थना कीजिए, Prabhu Yishu आपको आशीष दे।